यू पी के अंबेडकर नगर में थाना इंचार्ज की विदाई में पुलिस ने ही उड़ाई सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां। काफिला निकालने पर थाना इंचार्ज सस्पेंड, बाकी लाइन हाजिर। सी एम योगी ने अनलॉक वन की आठ जून से होने वाली गतिविधियों को लेकर अधिकारियों को दिए निर्देश। कहा, केंद्र सरकार के निर्देशों का सख्ती से हो पालन। बाजारों और हाईवे पर फुट पेट्रोलिंग बढ़ाई पुलिस। गरीब लाभार्थियों को सी एम योगी की सौगात, साठ लाख से ज्यादा पेंशन धारकों के खाते में रकम ट्रांसफर। कुल छियासी लाख इकहत्तर हजार सात सौ इक्यासी लोगों के खाते में ट्रांसफर की गई पेंशन की राशि। पी एम गरीब कल्याण योजना के तहत अतिरिक्त एक हजार रूपए का भी वितरण। प्रियंका गांधी ने सरकार पर किया तंज, कहा लगातार खत्म हो रही है नौकरियां, सरकार रोजगार पर अपनी नीति और योजना साफ करे। सी एम योगी ने सरकारी प्लेन स्वास्थ्य विभाग को सौंपा, स्वास्थ्य उपकरण लाने में इस्तेमाल किया जाएगा प्लेन। टूनेट मशीनों की खेप लेने गोवा जाएगा सरकारी विमान। यू पी सरकार ने कानपुर और लखनऊ के बीच फिल्म सिटी निर्माण को दी हरी झंडी, पच्चीस फीसदी जमीन सब्सिडी पर देगी सरकार। अयोध्या पहुंचे आर एस एस के सर कार्यवाह भैयाजी जोशी ने किए रामलला के दर्शन, कहा राम मंदिर भव्य दिव्य कल्पना के अनुरूप बनेगा, शिखर के विषय में शासन और संबंधित लोग तय करेंगे। बाबरी विध्वंस मामले में सी बी आई कोर्ट में सुनवाई जारी। रामविलास वेदांती की आज नहीं हो सकी गवाही। विनय कटियार ने कहा जब नंबर आएगा बयान दर्ज करूंगा। मामले में बत्तीस आरोपियों के दर्ज होने हैं बयान। राम मंदिर मॉडल को लेकर चल रहे विवाद पर लखनऊ की सी बी आई कोर्ट में बाबरी विध्वंस मामले में बयान दर्ज करने पहुंचे विनय कटियार ने कहा कि सभी लोग पद चाहते हैं, ऐसे में इतने पद कहां से आए। नोएडा में बी जे पी कार्यकर्ताओं के धरने पर उठ रहे हैं सवाल। अब धारा एक सौ चौवालीस का उल्लंघन किए जाने को लेकर बी जे पी कार्यकर्ताओं पर हो सकती है कार्रवाई। सोशल डिस्टेंसिंग का माहौल उड़ाए जाने का मामला सामने आने के बाद अब पुलिस भी इस मामले में गंभीर। लखनऊ में चोरी के आरोप में तीन युवकों को ग्रामीणों ने खुद दी सजा। आरोपियों के सिर मुंडाकर गांव में घुमाया। घटना पी जी आई थाना क्षेत्र के बरौली गांव की है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। रायबरेली में एक महिला की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। मामला गुरबख्शगंज थाना क्षेत्र के कुटी गोपाल दास गांव का है, जहां एक शख्स ने महिला को बेरहमी से पीट पीट कर मार डाला। आरोपी पति पुलिस के हिरासत में। Uttarakhand में लगातार बढ़ रहा है कोरोना का आंकड़ा। आज नए साठ कोरोना केस के साथ कुल एक हजार एक सौ पैंतालीस हुई संक्रमितों की संख्या। Uttarakhand के सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने प्रदेश के सभी जिलाधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की। सी एम त्रिवेंद्र ने इस दौरान निर्देश दिए कि गाइडलाइन का सख्ती से पालन कराया जाए और गांव में क्वारंटीन सुविधाओं में सुधार किया जाए। Uttarakhand में चारधाम यात्रा शुरू करने की सरकार की मंशा पर सरकार ने सवाल खड़े किए। कांग्रेस नेता सूर्यकांत धस्माना ने कहा कि प्रदेश में संक्रमण लगातार बढ़ रहा है, ऐसे में आप कैसे चारधाम यात्रा शुरू करने की बात कह रहे हैं। आठ जून से धार्मिक स्थल खोले जाने को लेकर वाराणसी के काशी विश्वनाथ के दरबार खोलने को लेकर गाइडलाइन तैयार की जा रही है। श्रद्धालुओं को दो गज की दूरी बनाने के लिए मंदिर परिसर में गोला बनाया गया। पूरे मंदिर को सैनिटाइज कराया जा रहा है।